Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको सिक्स सेवन ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी साइड में डिज़ाइन वाली Frock बनाना सिखा रहे हैं। इसके लिए हमने one metre point five metre cloth लिया है और आधा मीटर कपड़ा फ्रिल के लिए लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो पीस ले लिए हैं जिसकी लेंथ थर्टी इंच है और चौड़ाई में ये सिक्सटीन इंच है। अब हम इसको डबल करके यहाँ पर रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। शोल्डर हमें इसका 5.5 इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ हमें इसकी 6 इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम सीधा निशान लगा लेते हैं। यहाँ से हम इसको चकोर कर देते हैं। आर्म होल में हम इसके गोलाई कर देते हैं। नेक की चौड़ाई यहाँ से हमें टू इंच रखनी है और लेंथ में हमें इसको 3.5 इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम गोलाई में इसके निशान लगा लेते हैं। यहाँ से वेस्ट लाइन हमें इसकी सेवन इंच रखनी है और ऊपर तक इसको मिला लेते हैं। यहाँ से वेस्ट हमें सेवन इंच रखनी है और वेस्ट लाइन हमें इसकी सिक्स इंच रखनी है। अब इस जगह से हम वन इंच अंदर की साइड को इस पर निशान लगा लेते हैं। ये देखिए, ऐसे करते हुए हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है। अब हम इसमें गोलाई कर लेते हैं और इस पर सीधा निशान हम लगा लेते हैं। ये यहाँ पर हमने इस पर निशान लगा लिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। साइड से भी हम इसकी जितनी फिटिंग का निशान लगाया है इतनी हम कटिंग कर लेते हैं। ऊपर से शोल्डर पर से हम हल्का सा ढालदार कटिंग कर देते हैं क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे इसकी फिटिंग अच्छी आती है। अब नेक भी हम इसका कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों पीस हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। ये दो पीस हमने साइड में डिज़ाइन के लिए लिए हैं। हमने इसकी लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा रखी है, 21 इंच इसकी लेंथ है और 21 इंच इसकी चौड़ाई है। ट्रायंगल शेप में हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई हैं। अब हमें इसको यहाँ पर ऐसे करते हुए रख लेना है और यहाँ से ऊपर की साइड से हमें इसमें गोलाई कर देनी है। यहाँ से जो हमने इसकी गोलाई कर दी है, ऊपर का हिस्सा टू इंच पर हमें इस पर गोलाई करनी है। अब इसकी टोटल लेंथ हम यहाँ से माप लेते हैं। ये एटीन इंच है। एटीन इंच ही हमें इस जगह से लेना है और एटीन इंच ही हमें बीच से लेना है। सब जगह से हमें इसमें बिल्कुल बराबर निशान लगाना है, कहीं से कम या ज़्यादा नहीं करना है। ये निशान हमने लगा दिए हैं। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। नीचे की साइड से जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो इसमें निकल गया है। ऊपर की साइड से भी हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हम इस तरीके से इस पीस को लगाएंगे और दूसरा पीस हम यहाँ पर दूसरी साइड में पाइपिंग भरने के बाद इसमें लगाएंगे।
Frock हमारी कटकर तैयार हो गई है दोनों पीस। ये हमने सिक्स पट्टियाँ ली हैं नीचे की साइड फ्रिल लगाने के लिए और नेक में फ्रिल लगाने के लिए। इसकी चौड़ाई 2.5 इंच है और लेंथ में ये जितने अर्ज़ का होता है 41 इंच या 42 इंच आप इतना इसको रख सकते हैं। हमें इन सभी पट्टियों को जोड़ लेना है और इसके ऊपर जोड़कर सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें इसमें यहाँ पर चुन्नटें डाल लेनी है। सभी पट्टियाँ हमें एक दूसरे के साथ जोड़नी है। ये हमने साइड में डिज़ाइनिंग पीस पर लगाने के लिए वन इंच की सीधी पट्टी ली है, जिसको हमें ऐसे डबल करके इसकी पाइपिंग बनानी है। ये नेक में आर्म होल में लगाने के लिए पट्टी ली है और ये नेक में लगाने के लिए क्रॉस की पाइपिंग ली है वन पॉइंट फाइव इंच। अब फ्रेंड, सबसे पहले हम अपना फ्रिल तैयार कर लेते हैं। सभी फ्रिल को हम आपस में ऐसे करते हुए एक दूसरे से जोड़ लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर अपने सभी फ्रिल हमें एक दूसरे के साथ जोड़ लेनी है। अब बीच से इसका जोड़ हमें नेल्स की मदद से प्रेस कर लेना है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं, जिससे जब हम इसमें फ्रिल डालें तो हमें परेशानी ना हो, फ्रिल हमारे अच्छी तरीके से डल जाएं। यह सभी पट्टियां हमने अपनी तैयार कर ली हैं जोड़कर। अब हमें इसमें बारीक बारीक सी प्लेट्स डालनी है। थोड़ी थोड़ी सी अंदर की साइड को प्लेट्स करते हुए हम इसमें प्लेट्स डालकर अपने तैयार कर लेते हैं। पूरा फ्रिल हमें इसी तरीके से प्लेट्स डालकर इसमें तैयार करना है। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये हमारी प्लेट्स डल रही हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये फ्रिल यहाँ पर हमने तैयार कर लिया है अपना। अब हम Frock में बैक पीस कट कर लेते हैं थ्री इंच का, जिससे बेबी को सिर में पहनाने में परेशानी नहीं होती है। ये हमने स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये फोर इंच है। बीच से थ्री इंच का हम इसको कट कर लेते हैं और यहाँ पर रखकर इसको हमें लगा लेना है। ये देखिए, ऐसे हम स्ट्रिप रखते हैं नेक के ऊपर और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। अब हमें इस सिलाई को दूसरी साइड में पलट देनी है। बीच में इसमें हमें पलटने के लिए हल्का सा एक कट लगा देना है, जिससे ये आसानी से पलटा जाता है। सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये हमारी पट्टी बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और अंदर की साइड को अच्छी तरीके से मुड़ जाती है। ये देखिए, ऐसे हमें अपनी पट्टी को यहाँ से फोल्ड कर लेना है। नीचे की साइड से भी हमें पट्टी को ऐसे ही फोल्ड करना है।
अब इस साइड से भी पट्टी को हम ऐसे ही फोल्ड कर लेते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं नेक हमारा ये कितना प्यारा सा बनकर तैयार हो गया है। अब हम अपना दूसरा पीस भी ले लेते हैं Frock का और शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे जब हम आर्म होल में या नेक में पाइपिंग या स्लीव्स वगैरह लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं। ये हमारा फ्रंट पीस है, इसमें हम फ्रंट के आर्म होल में हल्की सी गहराई कर लेते हैं, जिससे आर्म होल की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ये यहाँ पर हमने गहराई कर ली है, कट कर हमारा पीस ऐसे बैठ गया है। अब ये आर्म होल की हमारी पाइपिंग है, पाइपिंग को हमें हल्का हल्का सा सब जगह से खींचना है, कहीं से भी ज़्यादा नहीं खींचना है। और फ्रेंड्स, अंदर की सिलाई भी पाइपिंग की हमें बिल्कुल बराबर लेनी चाहिए, हमेशा कहीं से कमियां ज़्यादा नहीं करनी चाहिए, इससे हमारी पाइपिंग की शेप अच्छी आती है। ये पाइपिंग हमारी लग गई है। अब हम इसको दो बार फोल्ड कर लेते हैं और पाइपिंग के बिल्कुल बराबर बराबर में सिलाई लगा देते हैं। ध्यान रहे हमारी सिलाई पाइपिंग पर नहीं आनी चाहिए, इससे हमारी पाइपिंग की फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर कितनी प्यारी सी हमारी ये पाइपिंग बनकर तैयार हो रही है। इसी तरीके से हमें अपने दूसरे पीस में भी पाइपिंग लगाकर तैयार कर लेना है। दोनों साइड में हमने यहाँ पर पाइपिंग लगा दी है। नेक में हमें फ्रिल लगाना है तो हम इस तरीके से जो फ्रिल हमने तैयार किया हुआ है थोड़ा सा फोल्ड करके और नेक पर अपने लगा लेते हैं। जो सिलाई फ्रिल लगाने के लिए इसमें लगाई हुई है उसी सिलाई को हम नेक पर भी लगा देते हैं, उसी के ऊपर हम सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा हमारा ये इस पर फ्रिल लगकर तैयार हो रहा है। ऐसे ही हमें अपने पूरे नेक में फ्रिल लगा लेना है। एक्स्ट्रा फ्रिल हमें यहाँ से कट कर देना है। यहाँ से भी अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए हम इसको निकाल लेते हैं। ये यहाँ पर हमने निकाल लिया है। अब नेक का हम हल्का हल्का सा फैब्रिक अंदर की साइड का एक्स्ट्रा कट कर देते हैं और इस पर ऐसे रखते हुए हम पाइपिंग को लगा लेने हैं। जिस तरीके से हमने नेक में पाइपिंग, आर्म होल में पाइपिंग लगाई हुई है, इसी तरीके से हमें नेक में भी इस पाइपिंग को लगा लेना है। ये देखिए हमारी कितनी अच्छी तरीके से ये पाइपिंग लग गई है। एक्स्ट्रा पाइपिंग को हमें यहाँ से कट कर देना है और इसको डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर भी हमें ऐसे ही करते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है। ये हमारी नेक में और आर्म होल में इस तरीके से पाइपिंग लगकर तैयार हो जाती है।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये पाइपिंग लगकर तैयार हो रही है। ऐसे ही हम अपनी पूरी पाइपिंग लगाकर तैयार कर लेते हैं। पाइपिंग हमारी यहाँ पर लगकर तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी इसकी शेप आई है। इसी तरीके से आपको ये पाइपिंग लगा लेनी है। अब हम साइड में फिटिंग की सिलाई इसमें लगा लेते हैं। दोनों पीस मिला लेते हैं और ऊपर की साइड से पक्का करते हुए नीचे तक इसमें सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हमें दूसरी साइड में भी ऐसे ही अपनी सिलाई लगाकर Frock की फिटिंग कर देनी है। ऊपर की साइड में से इसमें फिटिंग हो गई है। अब हमने नीचे का ये देख सकते हैं दोनों ये हमारी सीधी जो पाइपिंग हमने काटी हुई है साइड के डिज़ाइनिंग पीस में लगाने के लिए, उसको हम डबल कर लेते हैं और उसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। अब ये साइड का जो हमारा पीस है उसको हम यहाँ पर रखते हैं। हमें कोई सा भी फ्रेंड्स पीस कोई सा भी खींचना नहीं है, दोनों पीस बिल्कुल बराबर बराबर करके लगाने हैं। पाइपिंग को भी हमें नहीं खींचना है। गोलाई में से भी हम ऐसे ही शेप देते हुए दूसरी साइड में पाइपिंग को अपनी ले जाते हैं और इसको भी हम नीचे तक लगा देते हैं। ये देखिए पाइपिंग यहाँ पर हमारी लग गई है। दूसरे पीस में भी हम अपने ऐसे ही पाइपिंग लगा लेते हैं। अब ये साइड का जो हमारा हिस्सा है हम अपने पीस को डबल कर लेते हैं और बिल्कुल सेंटर में इसमें एक मार्क कर लेते हैं, जिससे हमें इसके सेंटर का पता चल जाए। अब जो हमारी बीच की सिलाई आई हुई है उस पर हम इसको रख लेते हैं और एक बार इसको नीचे तक माप लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारे दोनों पीस बिल्कुल बराबर हैं, तो हम नीचे से अब इसको रखते हुए इस पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर भी हमें कोई से भी पीस को खींचना नहीं है, दोनों पीस को बिल्कुल बराबर करते हुए यहाँ पर हमें लगाना है। आप देख सकते हैं इसकी पाइपिंग भी कितनी प्यारी सी शेप आ रही है और गोलाई की शेप भी इसकी कितनी प्यारी सी बैठ गई है। इसी तरीके से काफ़ी प्यारे प्यारे डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आपको हर साइज़ में वीडियो को देखने के लिए मिल जाएगी। आप चैनल पर से वीडियो देख सकते हैं सभी साइज़ की, Baby dress की भी और Baby frock की भी, बेबी स्कर्ट की भी। ये देखिए यहाँ फ्रेंड्स हमारी पाइपिंग लगकर ऐसे तैयार हो गई है।
इसी तरीके से हम अपने दूसरे साइड के पीस में भी पाइपिंग लगाकर तैयार कर लेते हैं। इसको पाइपिंग लगाकर हमने तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर ये जो हमारा फ्रिल है, इसको हम यहाँ पर रखते हैं और चारों तरफ इस फ्रिल को लगा लेते हैं, जिससे इस Frock की डिज़ाइनिंग और भी ज़्यादा प्यारी हो जाती है। बिल्कुल बराबर करते हुए हमें इस फ्रिल को लगा लेना है। चारों तरफ से हमने फ्रिल लगा लिया है अपना। ये देखिए, अब हम इसको ऐसे कर लेते हैं और सभी फैब्रिक इसका Frock के नीचे की साइड को करते हुए इस पे मशीन के एक पैर की हम सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। ऐसे ही हमें अपनी पूरी Frock पर सिलाई लगाकर इसको तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर Frock हमारी सिलाई लगकर तैयार हो गई है। कितनी प्यारी सी ये बनकर तैयार हो गई है। आप नेक की शेप भी इसकी देख सकते हैं और साइडों का डिज़ाइन भी इसका बहुत ही प्यारा सा बनकर तैयार हो गया है। बहुत आसानी से आप इसको घर पर बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट।